नमस्ते, मैं Abhinav स्वागत करता हूँ आपका Lighthouse Souls में। अ, इस वीडियो में बात करना चाहता हूँ सफरिंग किस तरह से हम अपने स्पिरिचुअल awakening का एक टूल बना सकते हैं, एक ज़रिया बना सकते हैं। देखिए, सफरिंग का हर एक सफरिंग का एक पर्पस होता है। अ, जब तक आपका कॉन्शियसनेस लेवल लो रहता है तब तक आपको सफरिंग का ग्रेटर पर्पस समझ में नहीं आता। ठीक है, मैंने स्टेजेस ऑफ स्पिरिचुअल awakening पे इसमें अलग-अलग स्टेजेस बताए हैं स्पिरिचुअल awakening के। तो एक्चुअली सफरिंग का पर्पस एखार्ट, जैसे एखार्ट में जिनको फॉलो करता हूँ, वो बहुत अच्छा अपनी पावर ऑफ नाउ बुक में लिखते हैं कि सफरिंग का पर्पस तब तक है जब तक आप उससे ग्रो आउट नहीं हो जाते, आप अपना awakening नहीं कर लेते और तब उसका पर्पस ख़त्म हो जाता है। ठीक है, तो सफरिंग का अपना पर्पस है। मेरी पर्सनल लाइफ में मेरी सफरिंग ही मेरी स्पिरिचुअल ट्रांसफॉर्मेशन का एक रीज़न थी, कॉज थी। ठीक है, तो जैसे मेरी लाइफ में मेरी सफरिंग ही मेरी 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 गुरु थी। ठीक है, मेरे मेरा मेरी स्पिरिचुअल गुरु मेरी सफरिंग ही थी। ठीक है, मैं आप सब नॉलेज ले लो, दुनिया भर का नॉलेज ले लो, लेकिन जब आप उस सफरिंग से गो थ्रू करते हो तब आपको एक्चुअली सारे ट्रूथ समझ में आते हैं। ठीक है, कि ये और, और जब आप उससे उस टनल में से वापस बाहर निकलते हो, दूसरे साइड पे निकलते हो, तो आपको समझ में आता है कि जो आपने सफरिंग आपने लाइफ में, इस पूरी लाइफ में जो भी सफरिंग देखी उसका एक पर्टिकुलर पर्पस था। आज जिस लेवल पे आप हो, आपकी कॉन्शियसनेस जिस लेवल पे है, वो, वो नहीं होती अगर आपने वो सफरिंग नहीं देखी होती। ठीक है, तो हर सफरिंग आप अगर इस समय किसी सफरिंग से अंडरगो कर रहे हो, कोई भी परेशानी आपके लाइफ में है, ठीक है, तो उसका एक बड़ा पर्पस है, वो हमको समझने की ज़रूरत है। ठीक है, तो एक्चुअली मेरा ये जो वीडियो है ये इंस्पायर्ड है एक आर्टिकल है, Art of Suffering Well by Thich Nhat Hanh, एक Buddhist Monk हैं, Mindfulness का जिन्होंने बहुत बहुत स्प्रेड किया Mindfulness को पूरे वर्ल्ड में। thich nhat hanh करके थे बोलते हैं उनको। उन्होंने अपनी बुक में ये आर्टिकल लिखा है, नो मड नो लोटस उनकी बुक है। उस आर्टिकल का एक्चुअली लिंक जो है उसका भी मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, तो आप वो लिंक पढ़ सकते हैं। तो बेसिकली थे इसमें बहुत अच्छे से ये चीज़ बोल रहे हैं कि हमारी प्रॉब्लम क्या है कि हम जब, जैसे हम एक बहुत गलत परसेप्शन ये है कि बुद्धा ने ये बोला है कि everything is suffering, life is suffering, तो ऐसा नहीं है। थे थिक वो थे उस चीज़ पे क्लैरिफाई करते हैं कि बुद्धा ये कन्वे करना चाहते हैं कि सफरिंग को अगर आप एक्नॉलेज करोगे, सफरिंग को अगर आप समझोगे, तो आपको ये भी समझ में आएगा कि हैप्पीनेस भी वहीं पे है। ठीक है, बिकॉज हम ये जो यूनिवर्स है ये पूरा ऑपोजिट्स पे बेस्ड है। तो जहाँ आप सफरिंग बोलते हो वहाँ पे हैप्पीनेस भी है, लेकिन अगर आपको हैप्पीनेस को समझना है तो आपको सफरिंग को बहुत अच्छे से हैंडल करना पड़ेगा। हमारी पूरी जो सोसाइटी है, हमारी सोसाइटी हमको सफरिंग को हैंडल कैसे करना है ये नहीं सिखाते हमारे स्कूल्स में। And that is my regret with the with the education system that हमारे एजुकेशन सिस्टम में हमारे एजुकेशन सिस्टम में हमको ये नहीं सिखाया जाता है कि उस सफरिंग को, उस पेन को, उस अपने जो डिफ़िकल्ट इमोशंस है उसको किस तरह से हैंडल करें, उसको किस तरह से प्रोसेस करें, ठीक है। हैप्पीनेस में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जब इंसान सफ़र करता है तो वो उस सफरिंग को किस तरह से हैंडल करे वो कोई नहीं सिखाता है। हाँ, हमारी सोसाइटी हमको किस तरह से बताती है कि उसको कवर अप कैसे करना है, ठीक है। कवर अप करने के लिए क्या है, बेस्ट है टीवी, ठीक है। क्या है, बहुत दिन डिफिकल्ट रहा, टीवी के आगे बैठ गए और बस एटलीस्ट कवर अप हो जाता है, वो सफरिंग कहीं जाती नहीं है, ठीक है। या फिर अल्कोहल हो गया, ड्रग्स हो गया, सब्सटेंस अब्यूज़ हो गए, ठीक है, ये एक वे है लोग कवर अप करते हैं। या फिर शॉपिंग, ठीक है, एक्सेसिव शॉपिंग, गैम्बलिंग, ईटिंग, ठीक है, खूब सारा टेंशन में हो तो खूब सारा खाना खाओगे आप, ठीक है, ये सब हम कवर अप करने का दिक्कत है, बिकॉज हमको पता नहीं है कि हम इस सफरिंग को किस तरह से हैंडल करें। वो सफरिंग कई बार इतनी ज़्यादा हो जाती है, फिर लोग सुसाइड कर लेते हैं, जिसके स्पिरिचुअल इम्प्लीकेशंस बहुत ज़्यादा रहते हैं, ठीक है। उस पर मैंने अलग से वीडियो बनाया है कि आत्महत्या के क्या कर्म परिणाम रहते हैं, ठीक है। तो अभी एक इसमें जैसे थे जिस तरह से बता रहे हैं थे, ये बोलते हैं कि आपको क्या करना है कि आपको उस सफरिंग के साथ में बैठना है, ठीक है। हम लोग उस सफरिंग से दूर भागते रहते हैं, अपने पेन से दूर भागते रहते हैं। लाइफ में जो भी हुआ, देखिए जो भी पेन होता है लाइफ में वो एक्चुअली एक एनर्जी रहती है, जो हमारे कर्म रहते हैं। वो कर्म क्या है, एनर्जी है जो हील होना चाहती है। वो उस एनर्जी में, उस इतना जैसे सौ यूनिट्स का आपका कर्मा है, उसमें से एक दो कर्मा ऊपर उठ के आते हैं, या मे बी दस कर्मा आप बोल सकते हो अगर बहुत ज़्यादा सफरिंग है, वो उठ के आते हैं। उन उस सफरिंग को हील होना है, वो सफरिंग हील होना चाहती है। हम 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 लोग क्या करते हैं इस लाइफ का एक्चुअली हमारा पर्पज़ यही है कि हम ये सारी सफरिंग को अंडरगो करें खुशी से, हैप्पीली, और अपने आप को हील करते रहें, उस सफरिंग को हील करते रहें। कुछ सफरिंग आप हील कर सकते हो, अपने आप को हील और बैलेंस कर सकते हो, रेकी है, मेडिटेशन है, इन सारे तरीकों से। कुछ सफरिंग आपको अंडरगो भी करनी पड़ती है लाइफ में, ठीक है। उन सब के कार्मिक कॉन्सिक्वेंसेस को, कर्मा को बैलेंस करना है तो आपको सब करना है। लेकिन हमारा प्रॉब्लम क्या है, हमको ये नहीं सिखाया है कि उस सफरिंग को हमको हैंडल कैसे करना है। तो हम लोग कवर अप करते हैं अल्कोहल वगैरह ये सब सब तरीके से हम लोग उसको ना, जैसे कारपेट के नीचे कचरा दबा दिया, कर, कचरा कारपेट के नीचे डाल दिया, वैसे हम कारपेट के नीचे डाल देते हैं। और फिर पॉजिटिव थिंकिंग सिखाई जाती है, ठीक है, कि अच्छा सोचो, पॉजिटिव सोचो। अरे पॉजिटिव तो सोच रहे हैं, लेकिन अंदर जो कचरा है उसका क्या करना है, ठीक है, वो कोई हमको नहीं सिखाता। तो बेसिकली थे इसमें बहुत अच्छे से ये बताते हैं कि आपको उस सफरिंग के साथ बैठना है, ठीक है। देखो पेन बहुत है लाइफ में, ठीक है, बहुत पेन से आप अंडरगो कर रहे हो, लेकिन आपको उस पेन को उससे दूर नहीं भागना है, उस पेन को ऐसा सोचो कि वो एक दोस्त है, ठीक है। उस दोस्त की तरह उस पेन के साथ बैठो, ठीक है, with the energy of mindfulness, ठीक है। तो थे किस तरह से बोलते हैं, देखो अगर आपका माइंड बहुत ज़्यादा पास्ट और फ्यूचर में जा रहा है तो आप उस पेन को, उस सफरिंग को गले नहीं लगा सकते, एम्ब्रेस नहीं कर सकते, बिकॉज आप बहुत एजिटेटेड हो। तो आपको क्या करना है, आपको बैठना है, आपको इन ब्रेथ और आउट ब्रेथ पे फोकस करना है, ठीक है। अपने को एक Mindfulness, अपने को एक प्रेजेंट स्टेट में लेके आना है, ठीक है। और उसके बाद उस सफरिंग के साथ बैठो, उस सफरिंग को रिकॉग्नाइज करो कि okay I am suffering right now, इस वक्त मैं पेन में हूँ, इस वक्त मैं तकलीफ में हूँ और मैं जानता हूँ कि इस वक्त मैं ये तकलीफ में हूँ, ठीक है। पूरा टाइम हम लोग या तो वाई में चले जाते हैं, मेरे साथ में क्यों हुआ, क्यों हुआ, या फिर मैं हम इसको कवर अप करते हैं अलग-अलग तरीकों से। यहाँ पे हम लोग एक डिफरेंट अप्रोच फॉलो कर रहे हैं। हम लोग यहाँ पे बैठ रहे हैं अपने साथ में, उस सफरिंग को बोल रहे हैं कि आओ मेरे साथ बैठो और आप you know at this time that you are suffering. How do you know that? आप अपना अटेंशन अपने ब्रेथ पे लेके जाते हो या अपने बेली मूवमेंट पे लेके जाते हो, ठीक है। अपना आपका जो पेट अंदर बाहर हो रहा है, सांसों के साथ रहते हो, प्रेजेंस प्रेजेंट मोमेंट में रहते हो और उस प्रेजेंट मोमेंट में आप उस सफरिंग को देखते हो। You go deep into that suffering, ठीक है। जितना आप उस सफरिंग को देखोगे ना तो वो एनर्जी डिसॉल्व होगी, ठीक है, वो एनर्जी हील होगी, ठीक है। हम क्या करते हैं, हम उस उस सफरिंग को, उस पेन को, देखिए इस मोमेंट में, इस मोमेंट में आप मुझे सुन रहे हो, आपकी लाइफ का जो भी प्रॉब्लम है या मेरी लाइफ का जो भी प्रॉब्लम है वो है, उसको मैं नकार नहीं सकता। हाँ, मैं उसको क्वेश्चन कर सकता हूँ कि मेरे लाइफ में इसने मुझे प्रॉब्लम क्यों दिया, मेरे को इतना सारा प्रॉब्लम इस पर्सन की वजह से हुआ, अदरवाइज तो मेरे लाइफ में अच्छा चल रहा था, ठीक है। अ, या मैं अपने फ्यूचर के प्रति एंग्जाइटी हो सकती है मुझे, लेकिन फैक्ट ये है कि इस मोमेंट में मेरे, मेरे अंदर पेन है। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, मैं पास्ट और फ्यूचर में नहीं जाता हूँ, मैं पहले प्रेजेंट मोमेंट में आता हूँ। प्रेजेंट मोमेंट में आने के बहुत तरीके हैं, ठीक है। उसमें से एक तरीका है आप अपने इनर बॉडी पे फोकस करो। इनर बॉडी पे मैंने अलग से वीडियो बनाया है, उस पर आप देखो। आप अपने पहले अंदर आ जाओ, ठीक है। बाहर अपनी कॉन्शियसनेस को बाहर भेजने से पहले, भेजने के बजाय आप अपनी पहले अपनी कॉन्शियसनेस को अंदर लो, एक जगह पकड़ो, एक जगह बैठो, ठीक है। एक जगह बैठ के थोड़ा आप अपनी सांसों पे ध्यान ले जाओ और उसके बाद अपनी जो भी सफरिंग है उसको रिकॉग्नाइज करो कि हाँ इस मोमेंट मैं सफ़र कर रहा हूँ, और उस सफरिंग को ऑब्जर्व करो। और जब आप ऑब्जर्व करते हो ना तो उसमें जजमेंट मत लेके आओ, उसको एक लविंग काइंडनेस से ऑब्जर्व करो, ठीक है। बेसिकली सफरिंग क्या है, हमारी जो एनर्जी है, हमारे कर्मा है, वो बैलेंस होना चाह रहे हैं, ठीक है। यही तो हमारा पर्पज़ है। हम ये जो इतने सारे बर्थ्स ले रहे हैं, इसका सिर्फ ये पर्पज़ है कि हमारा जो भी कार्मिक अकाउंट है हम कंप्लीट कर लें, ठीक है। जितना हमने इतना बड़ा पहाड़ खड़ा खड़ा कर रहा है, इस लाइफ में एटलीस्ट हम अपने थोड़े कर्मा तो एक्सटिंग्विश कर लें। तो हमको ब्लेम और रिजेंटमेंट और एंगर में फंस के हम अपने कर्मास को एक्सटिंग्विश करते नहीं है, वो कर्मा फिर वापस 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 हर लाइफ टाइम में आता रहता है। तो अब हमको थोड़ा सा अप्रोच ये चेंज करना है, अपने साथ बैठेंगे, अपने को प्रेजेंट मोमेंट में पहले लाएंगे through energy of breath, through the energy of mindfulness, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे, हम लोग अपनी सफरिंग को देखेंगे With loving kindness, with no judgement, ठीक है। जजमेंट नहीं करेंगे, अपनी उस सफरिंग को देखेंगे। हाँ, ये करते वक्त आपका ध्यान भटक सकता है, आप वापस से पास्ट या फ्यूचर में डाल सकते हो, जा सकते हो, या डिफ़िकल्ट इमोशंस वापस से आपके आ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। वापस से आप जैसे आपको प्रेजेंट मोमेंट में आ जाओ, बहुत अच्छा, आप अवेयरनेस में आ गए, वापस से उस सफरिंग को देखो, आपकी जो भी सफरिंग है उसको रिकॉग्नाइज करो। और एक बहुत अच्छी चीज़ है, जब आप ये करते हो ना, तो कई बार क्या होता है, माइंड का वो टेंडेंसी होता है कि थॉट्स में चले जाता है, पास्ट फ्यूचर में चले जाता है। बेस्ट आप क्या कर सकते हो कि वो जो सफरिंग है वो किस तरह से आपके बॉडी में सेंसेशंस के रूप में में फ्लो हो रही है। जैसे किसी को होता है अपने चेस्ट में पेन लग सकता है, किसी को अपने शोल्डर्स में पेन लग सकता है, ठीक है। तो उस तरह से आप थोड़ा सा अपनी जो बॉडी है, बॉडी में जो सेंसेशंस हो रहे हैं, आप जब ये सोच रहे हो, आपको जब ये फीलिंग आ रही है कि आपके साथ कुछ गलत हुआ है या आपकी लाइफ में कुछ ऐसे मेमोरीज हैं, उनके साथ आप बैठो, फील करो कि इस समय मेरे बॉडी में वो कहाँ पे है। और आपके बॉडी में सपोज आपको एक पर्टिकुलर जगह पे या नीज़ में आपको लगता है कि कुछ ऐसे सेंसेशन हो रहे हैं, अपना ध्यान उधर लेके जाओ। जितना आप अपनी कॉन्शियसनेस को, जो आप अभी तक क्या करते थे, बाहर कॉन्शियसनेस बाहर रखते थे, जितना आप उस कॉन्शियसनेस को उस पर्टिकुलर बॉडी बॉडीली सेंसेशन पे डालोगे, उतना आप क्या कर रहे हो कि आपका कॉन्शियसनेस एक लाइट की तरह, एक टॉर्च की तरह, और आप उस टॉर्च से अपने उस कॉन्शियसनेस से उस पेन को आप लाइट लाइट दे रहे हो, ठीक है, लाइट। और जहाँ लाइट होती है वहाँ डार्कनेस रह ही नहीं सकती। तो इस तरह से वो जो सारा पेन है वो डिज़ोल्व हो जाएगा। तो ये एक बहुत अच्छी स्पिरिचुअल प्रैक्टिस है, ये आप एक मेडिटेशन की तरह कर सकते हैं। और ज़रूरी नहीं कि हर चीज़ को आपको पंद्रह मिनट अलग से बैठ के निकाल के, टाइम निकाल के, जब भी आपको ऐसे नेगेटिव थॉट्स आए, पास्ट मेमोरीज आए, उससे दूर मत भागो, अपने पहले अंदर जाओ, अपने ब्रेथ पे फोकस ले आओ, या अपने बॉडी के मूव, बेली के मूवमेंट पे फोकस ले आओ, या अपने ब्रेथ पे फोकस ले आओ, और उसको ऑब्जर्व करो कि ये मेरे अंदर अराइज हो रहा है, सिर्फ उसको ऑब्जर्व करो, ठीक है, सिर्फ इतना अपने को करना है। तो आई होप ये आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। आई होप आपको कुछ भी क्वेरीज रहेंगे या कमेंट्स रहेंगे आप शेयर कीजिए। आई होप मैंने जस्टिस किया हो, किया हो इस टॉपिक पे। आप थे का जो आर्टिकल है मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, वो भी आप ज़रूर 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 पढ़िए, ठीक है। अ, ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। God bless you, take care, bye, thank you.